हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z7 Android mobile phone में आप जो है fingerprint lock को सेट कैसे कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन पे, ठीक है। और ये fingerprint lock जो है सेट होने के बाद ये setting कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में setting पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। setting पेज को ओपन कर लीजिए। setting पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये सिक्योरिटी का। सिक्योरिटी के इस ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब सिक्योरिटी के इस ऑप्शन में ना आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा fingerprint, fingerprint पे सिलेक्ट करना है। अब आपका है ना ये जो भी स्क्रीन लॉक आपने लगा रखा है अपने फ़ोन पे, उस स्क्रीन लॉक को आपको यहाँ पे एंटर करना है और इसे राइट क्लिक करना है, तो आपका नेक्स्ट पेज ये वाला ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से आपको है ना नीचे की साइड से ये स्टार्ट का बटन आपको सिलेक्ट करना है। स्टार्ट पे सिलेक्ट करिए तो आपका ये पेज आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपका जो ये fingerprint सेंसर दे रखा है ना, fingerprint सेंसर पे आपको इसे नीचे की साइड में से उंगली को दबाना है। जो भी आप fingerprint lock कोई भी एक फिंगर को आपको लगाना है, ठीक है, किसी भी उंगली को लगाइए तो इस तरीके से आपका ये देखिए fingerprint यहाँ पे स्कैन होने लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लगाइए और उंगली को बार बार उठाना है, उंगली को लगा लगा के उठाना है, ठीक है। इस तरीके से थोड़ा सा लगा के रखना है आपको और फिर उठा लेना है, ठीक है। इस तरीके से ये देखिए, तो फिंगर को है ना आप घुमा घुमा के भी आप लगाइएगा। ये देखिए जैसे मैं आगे पीछे करके फिंगर को लगा रहा हूँ ना, तो इस तरीके से आपको ये लगाना है, ठीक है। ये देखिए ये आपका कंप्लीट हो जाएगा थोड़ी देर में ये। तो ये देखिए fingerprint आपका ऐड हो जाएगा। इस तरीके से आपको नीचे ये डन का ऑप्शन सेलेक्ट कर देना है फिर, ठीक है। तो आपका fingerprint lock सेट हो जाएगा आपके फ़ोन पे, ठीक है। अब आपकी मोबाइल की setting जो है ना कैसे काम करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए आपका फिंगर वन नीचे की साइड इस तरीके से लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो अब ये setting कैसे काम करेगी, जब भी आप फ़ोन की स्क्रीन को लॉक करेंगे ना, फिर आपको अगर अपने फ़ोन की स्क्रीन को अनलॉक करना है तो ये नीचे fingerprint सेंसर इस तरीके से दिखाई देगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ये नहीं दिखाई देता ना तो आपको इस तरीके से दबा के रखना है, तो ये fingerprint सेंसर ओपन हो जाता है, ठीक है। इस सेंसर पर आपको उंगली को रखना है तो आपका फ़ोन अनलॉक हो जाता है। तो ये फ़ोन fingerprint lock जो है ना आपका इस तरीके से काम करता है सेट होने के बाद, ठीक है।